हाई दोस्तों आप सबीका स्वागत है मम्मा की रस्वी में तो आज हम बनाएंगे जटबट पुलाओ तो चलिए देखते हैं तो पुलाओ बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी यह वाली कटोरी मैंने चावन लिये इसे धोके साप कर लिया है थोड़े से मेरे पास फ्रो एक हरी मिर्ची एक प्याज और यह मैंने लिए सोया बड़ी तो इन्हें मैंने एक घंटे पहले बिगो दिया था और मैंने इनका पानी भी दो-तिन वार निकाल लिया है और अब डालेंगे जब फिर निकाल लेंगे और दो चम्मच मैंने तेल डाला है तेल गरम हो गया है तो सोया बड़ी डाल के हम पुलाओं खाते हैं तो काफी पोस्टिकता से बरपूर हो जाता है तो जो बच्चे जिम जाके आते हैं तो उन्हें सोया बड़ी बोलते हैं कि सोया बड़ी खानी चाहिए तो आप पुलाओं में डाल के इस तरह से बच्चों को खिला सकते हो तो सबसे पहले मैं डाल दूँगी इसमें हींग थोड़ा सा दो पिंच हमींग डाल देंगे वन फोर चम्मस जीरा और थोड़ी से में राई डालूँगी राई जीरा अगर आपको पसंदो तो आप डालिए और नहीं पसंदो तो आप नहीं कर सकते हो अलू ढाल देंगे अगर आप याज नहीं डालना चाहते हो तो जी चुट कर देंगे अभी सर्दियों के मुंट सिमें तो गाजर भी आएगी तो आप गाजर भी एड कर सकते तो मैंने इनका पानी तीन से च्यार वान निकाल लिया तैस तरह से निचोड़ के के में सिमे और विवे अब एक बार हम मि Ally go कभले अमम्म इसमें मशालँ डाल दूंगी आदीप मसालस नमक की कि नमक मिर्ची तेस्ट के अगोंटिंग डाल दे या दी चमज लाल मिर्ची, अदी चमज सोफ, 14 चमज हल्दी पावडर और मिक्स कर लेंगे तो इसमें आप पत्ता को भी बीडाल सकते हो, कोई भी वेजी जाब इसमें डाल सकते हो, जो आपको पसंदो और जो बच्चो को खिलानी हो चावल आप कोई से भी ले सकते हो, चावल भी डाल देंगे इसमें, और ये मटर भी डाल देंगे, एक बार मिक्स कर लेंगे, तो मैंने एक कटोरी चावल लिये थे, तो मैं दो कटोरी पानी डाल लोगी, गैस फुल कर देंगे, और एक सिटी, आपके जितने दिन में भी आपके चावल सीचता है, आप उतने सिटीयां लिये, मैं एक सिटी लोगी, एक सिटी लेने के बाद मैं गैस बंत कर दूगी, और फिर भाब खत्म होने के बाद हम चेक करेंगे, तो मैंने एक सीटी लिती और भाब खतम होगी है देखे हमारा पूरा पानी बिल्कुल सही है अब इसमें मैं डाल दूँगे हरा धनिया और नीबु गरज डाल देंगे इसमें और इसे मिक्स कर लें देखें कितना भड़ी आप पुलाओ बना है हमारा वह तो चानल के ओपर डिपेंड करेंगा अगर आप चावल बड़े साइज के लेते हो तो वह खिले-खिले दिखेंगे आपको हमने चावल थोड़ी छोटी साइज के लिए थे तो यह हमारा पुलाव बनके रेडी हो गया है तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह रेसेपी पसंद आई होगी और आप जरूर ट्राइए करोगे तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसेपी में बाई बाई